Hello friends, welcome to my channel Smily Classes. I hope कि आप लोग बहुत बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम लेके आए सामाजिक अध्ययन सोशल साइंस से संबंधित most important question city state वालों के लिए जो एग्जाम रही है पिछले दस वर्षों का क्वेश्चन है जो पिछले दस वर्षों में पूछा गया है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सारी वीडियो आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे फर्स्ट वीडियो है कि भारत में हाथी के संरक्षण एवं आवास बचाव के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट कब पारित किया गया? कौन सा प्रोजेक्ट एलिफेंट कब पारित किया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में पारित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि करेवा भू आकृति हिमालय के किस भाग में पाई जाती है? कौन सा करेवा भू आकृति? तो ये कश्मीर हिमालय में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब हुई? तो भारत में जो ये परमाणु ऊर्जा आयोग है उसकी स्थापना 1948 में हुई है, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा महाद्वीप आकार में सबसे छोटा है? तो ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है वो आकार में सबसे छोटा है, ठीक है। नेक्स्ट है, पाकल दुल पन बिजली, पाकल दुल पन बिजली ऊर्जा परियोजना कहाँ स्थित है? तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नाटो का जो मुख्यालय है वह ब्रुसेल्स में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। कितनी भाषाओं का? 22, ठीक है। नेक्स्ट है, सामाजिक अध्ययन के शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन कौन सा है? तो सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन जो है वो है श्रव्य दृश्य साधन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंबुज स्थित अंग, अंगकोर वाट का विष्णु मंदिर किसने बनवाया? तो कंबुज स्थित अंगकोर वाट का जो मंदिर है वह सूर्य वर्मा टू सेकेंड ने बनवाया था, ठीक है। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक के किस बृहद शिलालेख में पड़ोसी देशों का वर्णन है? तो तेरहमा, तेरहमा शिलालेख में क्या है? बृहद पड़ोसी देशों का वर्णन है। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? तो हिंदुस्तान गदर पार्टी की जो स्थापना है वो 1913 में की गई है, ठीक है। नेक्स्ट है, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान किस शासक के विरुद्ध था? तो शेरशाह सूरी का जो अंतिम अभियान था वो कालिंजर के विरुद्ध था, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष में हुआ? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो संशोधन है वो 1973 में हुआ, सॉरी 1976 में हुआ है, वर्ष 1976 में। नेक्स्ट है, वो कौन सा संवैधानिक संशोधन है जो शिक्षा, जो शिक्षा के शिक्षा के अधिकार से संबंधित है? तो ये है छियासवां संशोधन, छियासी एट्टी सिक्सवां संशोधन जो है वो शिक्षा के संबंध से संबंधित अधिकार से संबंधित है, ठीक है, शिक्षा के अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो भारतीय संविधान की जो बारहवीं अनुसूची है वो नगर पालिकाओं से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारतीय इतिहास में श्रेष्ठ युग किस काल को कहा, किस?
काल के लिए प्रयुक्त होता है? तो गुप्त काल के लिए। मोस्ट इंपोर्टेंट सारा क्वेश्चन जो पिछले दस वर्षों में पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस भाग में सबसे पहले मानसून प्रवेश करता है? तो सबसे पहले मानसून जो है वो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में क्या करता है? प्रवेश करता है। नेक्स्ट है, इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के जो लेखक है वो है मेगस्थनीज है। कौन है? मेगस्थनीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन इलाही की स्थापना किसने की? तो दीन इलाही की स्थापना जो है वो अकबर ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारतीय नेपोलियन जो है वो समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, त्रि त्रिपिटक त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक ग्रंथ जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट है, महाराजी महाराजधिराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो महाराजधिराज की जो ये उपाधि धारण करने वाला जो प्रथम शासक था वो था चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। नेक्स्ट है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो हुमायूं नामा जो है वो गुलबदन बेगम ने लिखा था। नेक्स्ट है, भारत में परमाणु शक्ति का केंद्र कहाँ है? तो भारत में परमाणु शक्ति का जो केंद्र है वो है कलपक्कम में। कहाँ है? कलपक्कम में। नेक्स्ट है, पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी की स्थिति को किस नाम से जानते हैं? तो अधिकतम दूरी की स्थिति को हम अपसौर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, किस देश में मयान ज्वालामुखी पर्वत स्थित है? तो फिलीपींस में मयान ज्वालामुखी क्या है? स्थित है। नेक्स्ट है, बिजली चमक एवं मेघ गर्जन किसकी विशेषताएं हैं? तो बिजली चमक और मेघ गर्जन जो है वो क्षोभ मंडल की विशेषताएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? तो सूचना का अधिकार अधिनियम जो है वो जून 2005 में पारित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में दल विहीन लोकतंत्र का प्रस्ताव सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? तो भारत में दल विहीन लोकतंत्र का जो प्रस्ताव है वो जयप्रकाश नारायण ने प्रस्तुत किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, संविधान में मूल कर्तव्य को किस समिति की अनुशंसा पर अनुशंसा पर शामिल किया गया? तो संविधान के जो मूल कर्तव्य को जो है वो स्वर्ण सिंह समिति के अनुशंसा पर क्या किया गया है? शामिल किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो वित्त आयोग के गठन का जो प्रावधान है अनुच्छेद 2000 अनुच्छेद 280 में है, सॉरी अनुच्छेद 280 में है, ठीक है। नेक्स्ट है, संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई कितने न्यायाधीश करते हैं? तो संवैधानिक प्रश्नों की जो सुनवाई है वो पाँच न्यायाधीश करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, लोक अदालत द्वारा पहली बार मुकदमे की सुनवाई कब की गई? तो लोक अदालत द्वारा जो पहली मुकदमे की सुनवाई है वो छह अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी को की गई। नेक्स्ट है, संविधान सभा किसके अंतर्गत स्थापित की गई है? तो संविधान सभा जो है कैबिनेट मिशन के अंतर्गत स्थापित की गई है। नेक्स्ट है, दक्षिण के किस देश में संविधान निर्मात्री सभा का हाल में चुनाव हुआ? तो ये है नेपाल। ठीक है, नेक्स्ट है, पंडित सारंग देव द्वारा रचित ग्रंथ का क्या नाम है? तो पंडित सारंग देव द्वारा जो रचित रचित ग्रंथ है उसका नाम है संगीत रत्नाकर रत्नाकर। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत में सांगीतिक विकास के क्रम में किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है? तो ये मध्य काल को स्वर्ण युग कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, क्रमिक पुस्तक मल्लिका किसने लिखी है? तो क्रमिक पुस्तक मल्लिका जो है वो पंडित बीना भातखंडे ने लिखी है। ठीक है, नेक्स्ट है, अल्फांसो किसकी एक प्रचलित किस्म है? तो अल्फांसो जो है वो आम की प्रचलित एक किस्म है। ठीक है, नेक्स्ट है, पहाड़ी क्षेत्रों में बाग लगाने की कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो पहाड़ी क्षेत्र में बाग लगाने की जो विधि है वो है कंटूर विधि। ठीक है, नेक्स्ट है, आम की कौन सी किस्म बहुभ्रूणीय है? तो आम की जो वो किस्म कौन सी है? तो चंद्रकरण है, वो कौन सी है? बहुभ्रूणीय किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गार्डन रेक का आयोग किसमें किया उप, सॉरी उपयोग किसमें किया जाता है? गार्डन रेक का उपयोग किसमें किया जाता है? तो खरपतवार एकत्रीकरण करने हेतु। ठीक है, नेक्स्ट है, महासागरीय धाराओं में किसका पड़ोसी तट पर गर्म प्रभाव पड़ता है? तो ये है ब्राजील पर। ठीक है, नेक्स्ट है कि ड्राके ड्राकेन्सबर्ग पर्वत कहाँ स्थित है? तो ये है दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, नेक्स्ट है, वो कौन सा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है? वो कौन सा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है? तो बुध। नेक्स्ट है, सिलवासा किसकी राजधानी है? सिलवासा किसकी राजधानी है? तो सिलवासा है दादर एवं नगर हवेली की क्या है? ये राजधानी है। नेक्स्ट है, कौन सी मिट्टी भारत में कपास की खेती के लिए आदर्श है? तो भारत में जो कपास की खेती के लिए जो आदर्श मिट्टी है वो है काली मिट्टी। नेक्स्ट है, स्थलाकृतियों में से किसका निर्माण भ्रंशन द्वारा होता है? तो ये विभ्रंश घाटी का। ठीक है, नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना है वो 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। नेक्स्ट है, ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तो 21 वर्ष। नेक्स्ट है, भारत में उच्चतम न्यायालय में ने संविधान के बुनियादी ढांचे का सिद्धांत किसने दिया? क्या है कि भारत में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के बुनियादी ढांचे का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये है केशवानंद भारती ने। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था कौन करता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय करता है। तो ये है सोशल साइंस का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सारी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलती रहे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।